कहानी। Episode 35 नाजुक बॉन्ड्स। एक best online earning लकी प्रॉमिस कहानी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार की वकालत यात्रा आगे बढ़ी, उन्हें खाद्य असुरक्षा को संबोधित करने और अपने समुदाय में स्वस्थ, किफायती भोजन तक पहुँच को बढ़ावा देने की बढ़ती आवश्यकता का सामना करना पड़ा। खाद्य न्याय और पोषण के महत्व को पहचानते हुए मोंटगोमरी परिवार भोजन पहुँच और समानता का समर्थक बन गया। उन्होंने गरीबी, स्वस्थ भोजन विकल्पों तक पहुँच की कमी और खाद्य प्रणाली में प्रणालीगत असमानताओं सहित खाद्य असुरक्षा के मूल कारणों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए काम किया। उनके द्वारा समर्थित प्रमुख पहलों में से एक सामुदायिक उद्यान और शहरी कृषि परियोजनाओं का विकास था। उन्होंने स्थानीय संगठनों, स्कूलों और निवासियों के साथ मिलकर ऐसी जगहें बनाई जहाँ लोग अपना खाना खुद उगा सकें, बागवानी के बारे में सीख सकें और अपने पड़ोसियों से जुड़ सकें। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने उन नीतियों की वकालत की जो स्थानीय खाद्य प्रणालियों का समर्थन करती थी और सभी निवासियों के लिए ताज़ा, स्वस्थ भोजन तक पहुँच बढ़ाती थी। उन्होंने किसान बाजारों, समुदाय समर्थित कृषि, सीएसए कार्यक्रमों और वंचित इलाकों में खाद्य सहकारी समितियों के विस्तार की पहल का समर्थन किया। भोजन पहुँच के लिए अपनी वकालत के अलावा मोंटगोमरी परिवार ने भोजन की बर्बादी को संबोधित करने और अपने समुदाय में स्थायी खाद्य प्रथाओं को बढ़ावा देने के लिए काम किया। उन्होंने स्कूलों, रेस्तरां और किराने की दुकानों में भोजन की बर्बादी को कम करने की पहल का समर्थन किया और उन नीतियों की वकालत की जो खाद बनाने और भोजन पुनर्प्राप्ति प्रयासों को प्रोत्साहित करती हैं। उनके वकालत प्रयास विशेष रूप से कम आय वाले समुदायों और रंग के समुदायों में भोजन पहुँच और पोषण शिक्षा में असमानताओं को संबोधित करने पर केंद्रित थे। उन्होंने उन पहलों का समर्थन किया जो लोगों को स्वस्थ विकल्प चुनने और उनके भोजन बजट को बढ़ाने में मदद करने के लिए पोषण शिक्षा, खाना पकाने की कक्षाएँ और खाद्य सहायता कार्यक्रम प्रदान करते थे। अपने वकालत कार्य के माध्यम से मोंटगोमरी परिवार ने एक ऐसा समुदाय बनाने की मांग की जहाँ हर किसी को पौष्टिक, सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त भोजन और अपने और अपने परिवार के लिए स्वस्थ विकल्प चुनने के लिए ज्ञान और कौशल तक पहुँच हो। वे समझते थे कि खाद्य न्याय केवल भोजन तक पहुँच के बारे में नहीं है, बल्कि खाद्य प्रणाली में गरिमा, सम्मान और समानता सुनिश्चित करने के बारे में भी है। जैसे जैसे उनकी वकालत यात्रा जारी रही, मोंटगोमरी परिवार अधिक न्यायसंगत, न्यायसंगत और टिकाऊ खाद्य प्रणाली के अपने दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध रहा। उन्होंने समझा कि खाद्य असुरक्षा को संबोधित करने के लिए गरीबी और असमानता के मूल कारणों को संबोधित करना और स्थायी परिवर्तन लाने के लिए सभी क्षेत्रों में साझेदारी बनाना आवश्यक है। चल रही चुनौतियों और बाधाओं के सामने मोंटगोमरी परिवार भावी पीढ़ियों के लिए एक बेहतर दुनिया बनाने की अपनी प्रतिबद्धता पर दृढ़ रहा। उन्होंने करुणा, सहानुभूति और न्याय के मूल्यों को मूर्त रूप दिया और उनके नक्शेकदम पर चलने वाले सभी लोगों के लिए आशा और प्रेरणा की विरासत छोड़ी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार की वकालत यात्रा आगे बढ़ी, उन्होंने अपने समुदाय में नस्लीय और सामाजिक न्याय के प्रणालीगत मुद्दों को संबोधित करने के लिए अपने प्रयासों का विस्तार किया। उन्होंने माना कि सच्ची समानता और समावेशिता प्राप्त करने के लिए प्रणालीगत बाधाओं को दूर करने और सभी निवासियों के लिए अपनेपन की संस्कृति को बढ़ावा देने की आवश्यकता है।
जिन प्रमुख पहलों पर उन्होंने ध्यान केंद्रित किया उनमें से एक कार्यस्थलों, स्कूलों और अन्य संस्थानों में विविधता, समानता और समावेशन डीआई को बढ़ावा देना था। उन्होंने विविधता को बढ़ावा देने, समान अवसर सुनिश्चित करने और समावेशन की संस्कृति को बढ़ावा देने वाली नीतियों और प्रथाओं की वकालत करने के लिए स्थानीय व्यवसायों, शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी एजेंसियों के साथ साझेदारी की। मोंटगोमरी परिवार ने नेतृत्व की स्थिति, नियुक्ति प्रथाओं और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में हाशिए पर रहने वाले समूहों का प्रतिनिधित्व बढ़ाने की पहल का समर्थन किया। उन्होंने अचेतन पूर्वाग्रह के बारे में जागरूकता बढ़ाने और समावेशी व्यवहार को बढ़ावा देने के लिए विविधता प्रशिक्षण कार्यक्रमों, सांस्कृतिक योग्यता कार्यशालाओं और अन्य पहलों की वकालत की। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने स्वास्थ्य देखभाल तक पहुँच में असमानताओं को दूर करने और अपने समुदाय में स्वास्थ्य समानता को बढ़ावा देने के लिए काम किया। उन्होंने किफायती स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुँच बढ़ाने, स्वास्थ्य देखभाल असमानताओं को कम करने और गरीबी, नस्लवाद और भेदभाव जैसे स्वास्थ्य के सामाजिक निर्धारकों को संबोधित करने की पहल का समर्थन किया। उनके वकालत प्रयासों ने मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता को बढ़ावा देने और उनके समुदाय में मानसिक बीमारी को खत्म करने पर भी ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुँच बढ़ाने, मानसिक बीमारी से प्रभावित व्यक्तियों और परिवारों के लिए शिक्षा और सहायता प्रदान करने और मानसिक कल्याण और लचीलेपन को बढ़ावा देने की पहल का समर्थन किया। नस्लीय और सामाजिक न्याय के लिए अपनी वकालत के अलावा मोंटगोमरी परिवार ने नागरिक जुड़ाव और राजनीतिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के अपने प्रयास जारी रखे। उन्होंने मतदाता पंजीकरण और मतदान बढ़ाने, निवासियों को उनके अधिकारों और जिम्मेदारियों के बारे में शिक्षित करने और चुनावी प्रक्रिया में निष्पक्षता और पारदर्शिता को बढ़ावा देने वाली नीतियों की वकालत करने की पहल का समर्थन किया। अपने वकालत कार्य के माध्यम से मोंटगोमरी परिवार ने एक ऐसा समुदाय बनाने का प्रयास किया जहाँ हर कोई नागरिक जीवन में पूरी तरह से भाग लेने के लिए मूल्यवान, सम्मानित और सशक्त महसूस करे। वे समझते थे कि नस्लीय और सामाजिक न्याय प्राप्त करने के लिए प्रणालीगत असमानताओं को दूर करने और मतभेदों के बीच पुल बनाने की आवश्यकता है। जैसे जैसे उनकी वकालत यात्रा जारी रही, मोंटगोमरी परिवार अधिक न्यायपूर्ण, न्यायसंगत और समावेशी समाज के अपने दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध रहा। वे समझते थे कि स्थायी परिवर्तन प्राप्त करने के लिए सामूहिक कार्रवाई, दृढ़ता और सामाजिक न्याय के प्रति गहरी प्रतिबद्धता की आवश्यकता होती है। चल रही चुनौतियों और बाधाओं के सामने मोंटगोमरी परिवार भावी पीढ़ियों के लिए एक बेहतर दुनिया बनाने की अपनी प्रतिबद्धता पर दृढ़ रहा। उन्होंने करुणा, सहानुभूति और न्याय के मूल्यों को मूर्त रूप दिया और उनके नक्शेकदम पर चलने वाले सभी लोगों के लिए आशा और प्रेरणा की विरासत छोड़ी। जैसे जैसे मोंटगोमरी परिवार की वकालत यात्रा जारी रही, उन्हें अपने समुदाय में आर्थिक सशक्तिकरण और उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के नए अवसरों का सामना करना पड़ा। उन्होंने आर्थिक आत्मनिर्भरता के रास्ते बनाने और नवाचार और रचनात्मकता की संस्कृति को बढ़ावा देने के महत्व को पहचाना। उनके द्वारा समर्थित प्रमुख पहलों में से एक छोटे व्यवसाय इंक्यूबेटरों और उद्यमशीलता सहायता कार्यक्रमों का विकास था। उन्होंने इच्छुक उद्यमियों को संसाधन, प्रशिक्षण और सलाह प्रदान करने के लिए स्थानीय आर्थिक विकास एजेंसियों, व्यावसायिक संघों और शैक्षणिक संस्थानों के साथ साझेदारी की।
मोंटगोमरी परिवार ने उन नीतियों की वकालत की जो पूंजी, तकनीकी सहायता और सरकारी अनुबंध के अवसरों तक पहुँच सहित छोटे व्यवसाय के विकास और उद्यमिता का समर्थन करती हैं। उन्होंने उद्यमशीलता की बाधाओं को दूर करने के लिए काम किया, विशेष रूप से महिलाओं, रंग के लोगों और अन्य कम प्रतिनिधित्व वाले समूहों के लिए। इसके अलावा मोंटगोमरी परिवार ने कार्यबल विकास और नौकरी प्रशिक्षण कार्यक्रमों को बढ़ावा देने की पहल का समर्थन किया, जो व्यक्तियों को उभरते उद्योगों में सफल होने के लिए आवश्यक कौशल और साख प्रदान करता है। उन्होंने सभी निवासियों के लिए कैरियर मार्ग और नौकरी के अवसर बनाने के लिए नियोक्ताओं, श्रमिक संघों और शैक्षिक प्रदाताओं के साथ सहयोग किया। उनके वकालत प्रयास उनके समुदाय में वित्तीय साक्षरता और संपत्ति निर्माण को बढ़ावा देने पर भी केंद्रित थे। उन्होंने बैंकिंग और वित्तीय सेवाओं तक पहुँच बढ़ाने, बजट और बचत पर शिक्षा और परामर्श प्रदान करने और गृह स्वामित्व और धन निर्माण के अवसरों को बढ़ावा देने की पहल का समर्थन किया। आर्थिक सशक्तिकरण की वकालत के अलावा मोंटगोमरी परिवार ने अपने समुदाय में बेघरता और आवास असुरक्षा को संबोधित करने के अपने प्रयास जारी रखे। उन्होंने बेघर होने का अनुभव करने वाले व्यक्तियों और परिवारों को किफायती आवास, किराए की सहायता और सहायक सेवाएँ प्रदान करने की पहल का समर्थन किया। अपने वकालत कार्य के माध्यम से मोंटगोमरी परिवार ने एक ऐसा समुदाय बनाने का प्रयास किया जहाँ हर किसी को आर्थिक सुरक्षा और समृद्धि प्राप्त करने का अवसर मिले। वे समझते थे कि मजबूत, लचीले समुदायों के निर्माण और धन और अवसर में असमानताओं को कम करने के लिए आर्थिक सशक्तिकरण आवश्यक था। जैसे जैसे उनकी वकालत यात्रा जारी रही, मोंटगोमरी परिवार अधिक न्यायपूर्ण, न्यायसंगत और समावेशी समाज के अपने दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध रहा। वे समझते थे कि आर्थिक सशक्तिकरण हासिल करने के लिए प्रणालीगत बाधाओं को दूर करना और सभी निवासियों के सफल होने के अवसर पैदा करना आवश्यक है। चल रही चुनौतियों और बाधाओं के सामने मोंटगोमरी परिवार भावी पीढ़ियों के लिए एक बेहतर दुनिया बनाने की अपनी प्रतिबद्धता पर दृढ़ रहा। उन्होंने करुणा, सहानुभूति और लचीलेपन के मूल्यों को अपनाया और उनके नक्शेकदम पर चलने वाले सभी लोगों के लिए आशा और प्रेरणा की विरासत छोड़ी। नाजुक बॉन्ड्स एक best online earning lucky promise कहानी। अगले एपिसोड में दिलचस्प कहानी। क्रमशः prosperous team. Sponsored by Om Promise School. Supported by Lucky Software. Directed by Prosperous Project.